ਦੇਸੀ ਬੀਜਾਂ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਯੂਪੀ ਤੋਂ, ਬੁਲੰਦ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਦੇਖੋ, ਮਤਲਬ ਦੋਸਤ ਮੇਰੇ ਆਏ ਆ, ਬਹੁਤ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਤੇ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਸ 'ਚ ਦੋਸਤ ਬਣੇ ਤੇ ਇਹ ਲੰਕੇਸ਼ ਰਾਜਪੂਤ ਜੀ ਆ, लोकेश राजपूत जी।
लोकेश।
तो ये देखो बुलंदशहर से यूपी से आए हैं, खासकर यही हमारा देखने देसी बीजों वाला भी कैसे देसी बीज हम बनाते हैं, क्या क्या चीज़ उगा रहे हैं।
हम्म,
ये उनके साथ हैं उनके चंचल सिंह जी मथुरा से।
मथुरा से।
हाँ जी, तो हाँ आप बाकी कैसा लगा आपको यहाँ आके लंक लंकेश भाई, लोकेश भाई?
हम्म, लोकेश। हम्म, यहाँ के बहुत सारी चीज़ सीखने को मिली और बहुत सारे जो मतलब कि तरीके जो हैं देसी बीज के और वैरायटी बहुत तरीका की मिली है इसमें। बहुत अच्छा लगा और कायदे में होना भी चाहिए बीज कलेक्शन करने के लिए बहुत बढ़िया तरीका है।
अच्छा, तो
और वैसे तो आसान है इन सबको बनाना, अगर मेहनत करें हम सब तो हम आसानी से इन सब चीज़ों को कलेक्ट कर सकते हैं।
हम्म
हाँ, पर देखो बनाने के लिए चंचल भाई देसी बीज तो होना चाहिए पहले, कि नहीं?
हम्म हम्म
अगर हम देसी गायें,
नहीं, हम एक दूसरे को पहुंचावें तो धीरे धीरे बढ़ी जाएगी संख्या हमारी।
हाँ तभी तभी तो आज हम आप मिले हो मेरे को इधर इतनी दूर लुधियाना में आए हो
हम्म हम्म।
बिल्कुल।
कि नहीं? तो और आपको ये मतलब क्या क्या आपने देखा इधर देसी बीज के बारे में? आ जाइए आप थोड़ा सा। हाँ जी, हाँ जी, क्या क्या चीज़ें देखी आपने?
नहीं, यहाँ पे कई प्रकार के टमाटर हैं और पेड़ काली मिर्च है, लौंग है और ये स्ट्रॉबेरी है और ये मिर्च है कई भी प्रकार की और बैंगन भी हैं बहुत से प्रकार के।
दो तीन प्रकार के
ये बहुत मतलब और अन्य प्रकार के करेला की भी हैं, अन्य भी बहुत पेड़ हैं इधर।
लमसम मतलब ये सौ प्रकार के पौधे हैं, फल सब्जी हैं, जिसे कलेक्ट करके आदमी अपनी व्यवस्था चलाने में सक्षम हो सकता है।
हाँ, ये चाइनीज कैबेज है, ठीक है दोस्तों। तो बाकी मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा। तो ये करौंदा गाजर का बीज के लिए करौंदा गाजर, ठीक है। तो ऐसी ही ये टमाटर की कुछ किस्में हैं, ठीक है। जो पहले एक दिखाया था चेरी का था, तो ये अभी करेले का जो नॉर्मल बिटर गार्ड है उसका बेल अभी सीज़न ख़त्म हो रहा है, तो ये अभी लास्ट में ही कुछ रह गए। तो कुछ इस बार दोस्तों अपने स्ट्रॉबेरी का भी कुछ शुरुआत किया। ये स्ट्रॉबेरी जो कुछ स्ट्रॉबेरी का शुरुआत कर रहे हैं। तो ये स्ट्रॉबेरी लगना शुरू हो रहा है। कोशिश करेंगे दोस्तों इस बार इसका सीड भी खुद ही बनाएँगे, खुद ही पौध बनाएँगे, इसकी खुद ही सैम्पलिंग बनाएँगे। तो ऐसी बहुत ही मतलब कोशिशें मैं कर रहा हूँ, आपको पता ही है। तो ये देखिए चेरी टमाटर, ये हार्वेस्ट पहले कर चुके हैं। तो ये नॉर्मल सब ऑर्गेनिक तरीकों से आपको तो पता ही है। तो ये गोल मिर्च, आपको पता है गोल मिर्च तड़का, ये देखिए कैसे तड़का लगा हुआ है। ये अभी दिसंबर चल रहा है, पूरा सीजन ये लगती रहती हैं। ये पहाड़ी मिर्च है, बहुत बढ़िया इनके टेस्ट होते हैं। ये मुस्कू ब्रिंजल है, ठीक है। तो ये भी चार साल तक मतलब पैदावार देता है, मक्खन जैसा टेस्ट होता है। तो बहुत किस्में ऐसे कुछ ये वाइल्ड करेले की है, ये अभी दोबारा बेलें फूट रही हैं तो ऐसे तो एक बार ये पैदावार दे चुकी हैं। तो ठीक है दोस्तों तो वीडियो लंबी हो रहा है तो आगे कुछ और भाइयों से बात करते हैं। तो और आप बताइए आपको और क्या यहाँ एक्सपीरियंस हुआ?
एक्सपीरियंस क्या, हमें थोड़ी यहाँ पे नॉलेज लेने के लिए बहुत जानकारी मिली, जो मतलब ये नॉर्मल तरीका से जो मतलब खेती आज के समय में किसान लोग जो कर नहीं रहे हैं और इतना कठिन भी नहीं है ऐसी फसल करना, पर करना कोई चाहता नहीं है। थोड़ी मेहनत लगती है, वो कोई करना चाहता नहीं है। बाकी ज़्यादा खास मेहनत का है नहीं और सीखने को बहुत कुछ है यहाँ, इतनी सारी चीज़ें हमें देखने को मिली हैं। तो ये सारी चीज़ हम भी कर सकते हैं अगर आदमी लगन लग रखे तो थोड़ा।
हाँ जी बिल्कुल, जो अगर लगन हो तो
और रुचि वाला सिस्टम है, अगर आदमी की रुचि हो तो वो मतलब कि अब भी मतलब कि कर सकता है। हम देसी तरीके से अपनी पूरी व्यवस्था में पहले के समय में के हिसाब से जी सकते हैं अब भी।
हाँ, पहले के समय के हिसाब से चीज़ें पैदा कर सकते हैं।
हाँ। जी।
हाँ पहले के समय के
और अपनी व्यवस्था खुद बना के चल सकते हैं, जैसे बड़े बूढ़े बना के चलते थे पहले।
हाँ बिल्कुल अपने जो ये देश
जो बाहर से कुछ लाना पड़े ही नहीं, मैं सारा कुछ अपना ही पैदा हो जाए अपने घर में ही।
हाँ खुद का बीज हो, खुद की खाद हो।
खुद की बीज, खाद बीज सब अपना जीरो बजट जिसको बोलते हैं, जीरो बजट खेती, वो सिस्टम है यहाँ पे।
हाँ बिल्कुल अच्छी बात है। तो हम भी
और यहाँ पे सब में ज़्यादा यही देखने को मिला कि पूरा जीरो बजट, बाहर से कुछ लगाना ही नहीं पड़ रहा है इस यहाँ पे। सारा कुछ बस खाली बीज कलेक्ट जो कर रहे हैं वो भी मतलब नॉर्मली जैसे हाँ खुद के और नॉर्मली जैसे उपज करते हैं वही हो रहा है, कोई ख़ास मतलब ज़्यादा इतना हार्ड कुछ नहीं है।
खुद के।
हाँ ठीक है ठीक है चंचल भाई, आपका भी।
और यहाँ पे एक सबसे बड़ी बात तो यही है कि ज़मीन भी नहीं है और यहाँ पर उन्होंने अपनी छत पे ही ये सब कुछ बना रखा है गमलों में। तो
हाँ देखिए, ज़मीन में भी करा हुआ है, पर छत में ज़्यादा पैदावार है। छत में जो
तो हम सब भी ज़्यादा मतलब उपयोग हमें ज़्यादा जिन लोगों के पास ज़मीन नहीं है वो सोच रहे हैं या नहीं कर पाएँगे तो अपनी छतों पर उसी प्रकार गमलों में लगा के ये सभी पौधे बीज तैयार करें और अपने लिए खाने पीने के लिए भी आराम से आता रहेगा।
हाँ। हाँ बहुत पैदावार होती है, ठीक है चंचल भाई। भी इतनी खाने पीने की तो पैदावार बहुत यहाँ हो जाती है कि एक परिवार को क्या कई परिवारों को मतलब पूरा पड़ता है कि इतनी आप वैरायटी छोटी सी छत पे लगा सकते हो। तो मेरा बार बार कहने का यही है भी खेती शौक़ से करोगे तो आसान है, जिसके पास ज़मीन नहीं है तो वो बिना ज़मीन के भी खेती कर सकता है। तो ठीक है दोस्तों, मैं मैं आपका दोस्त Desi Gardening With Kalra और राजीव कालड़ा मेरा नाम है, आपको पता है। तो ठीक है, अगली वीडियो फिर दोस्तों अगली वीडियो आपको दिखाएंगे। ठीक है, ये मेरे दोस्त आए हैं तो इनको और थोड़ी जानकारी देते हैं, आगे फिर बातचीत जो भी है आपको वीडियो के माध्यम से बताएंगे। धन्यवाद दोस्तों। ठीक है, धन्यवाद जी, राम राम जी,
राम राम।
जी, वंदे मातरम जी।
वंदे मातरम जी।